हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल GK Madhika पर। दोस्तों आज हम लोग यूनिक बुक से Bihar ssc cgl के लिए प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स देखेंगे। और दोस्तों आप लोग के इस चैनल पे तीन बुक से रेगुलर प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है, platform, एडुटेरिया और यूनिक बुक से। तो अगर दोस्तों आप लोग डेली प्रैक्टिस सेट मारने के लिए इच्छुक है तो आप लोग इस चैनल पर जुड़ जाइए और डेली प्रैक्टिस सेट मारिए, जिससे आप लोग को दोस्तों काफ़ी फायदा होगा। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले खिलाड़ी कौन है? सचिन तेंदुलकर। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, धान की खेती के लिए ठीक जलवायु है। धान की खेती के लिए ठीक जलवायु है बिहार में। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। हरिप्रसाद चौरसिया बजाने के लिए जाने जाते हैं। हरिप्रसाद चौरसिया क्या बजाने के लिए जाने जाते हैं? बांसुरी। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? भारतीय शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं। कृष्णदेवराय द्वारा लिखित अमुक्तमाल्याद किस भाषा का ग्रंथ है? कृष्णदेवराय द्वारा लिखित अमुक्तमाल्याद किस भाषा का ग्रंथ है? तेलुगु। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत की गोंडवाना चट्टानों में कितने प्रतिशत कोयला पाया जाता है? भारत की गोंडवाना चट्टानों में कितने प्रतिशत कोयला पाया जाता है? अंठानवे प्रतिशत। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत की जीडीपी की गणना के लिए उत्तरदायी है? निम्नलिखित में से कौन भारत की जीडीपी की गणना के लिए उत्तरदायी है? तो कौन है दोस्तों? केंद्र सरकार के मंत्रालय और राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के विभिन्न सरकारी विभाग उत्तरदायी है। ठीक है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम कितने उम्र होनी चाहिए? लोकसभा सदस्य बनने के लिए कम से कम कितने उम्र होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, और राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए कितने कम से कम उम्र होनी चाहिए? तीस वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, आगे देखते हैं। भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि है। भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि है पाँच वर्ष। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। भारतीय सेना के सर्वोच्च सेना नायक है। भारतीय सेना के सर्वोच्च सेना नायक है भारत के राष्ट्रपति। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। Lawlaw wild life sanctuary, Lawlaw Lawlaw wild life sanctuary sanctuary कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? झारखंड में स्थित है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं।
सुधीर धर किसके लिए प्रसिद्ध है? सुधीर धर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सुधीर धर दोस्तों कार्टून ड्राइंग के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। उत्तर भारत में प्रचलित मंदिर वास्तुकला की शैली है। उत्तर भारत में प्रचलित मंदिर वास्तुकला की शैली है, किस शैली है? नागर शैली। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। और दक्षिण भारत की प्रचलित मंदिर वास्तुकला की शैली द्रविड़ शैली है, ठीक है। आगे देखते हैं, राज्यसभा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राज्यसभा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। राज्यसभा राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य राज्यसभा के सदस्य का चुनाव करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, मकर संक्रांति के त्यौहार को भारत के किस हिस्से में उत्तरायण के रूप में जाना जाता है? मकर संक्रांति के त्यौहार को भारत के किस हिस्से में उत्तरायण के रूप में जाना जाता है जाना जाता है? तो गुजरात। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, रेगुर मिट्टी को किस मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है? रेगुर मिट्टी को किस मिट्टी के नाम से जाना जाता है? काली मिट्टी। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, बलबन जो 1255 से बारह सौ सतासी ईस्वी का मूल नाम क्या है? बलबन का मूल नाम क्या है? तो बहाउद्दीन। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल ने अवध के बारे में कहा था यह चेयर यह चेरी फल की एक दिन हमारे मुंह में आकर गिरेगा? यह चेरी फल एक दिन हमारे मुंह में आकर गिरेगा, किस गवर्नर जनरल ने कहा था? लॉर्ड डलहौजी। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी में भारत की प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली में सबसे बड़ा जल संभर है? निम्नलिखित में से किस नदी में भारत की प्रायद्वीपीय नदी प्रणाली में सबसे बड़ा सबसे बड़ा जल संभर है? सबसे बड़ा जल संभर है दोस्तों, तो कहाँ है, कौन सा नदी? गोदावरी नदी। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, पटना में डच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? पटना में डच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? 1932 में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत की भारत के राष्ट्रपति का नाम बताइए जो बिहार में पैदा हुए थे। भारत के राष्ट्रपति का नाम बताइए जो बिहार में पैदा हुए थे। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, जिसका जन्म कहाँ हुआ था? बिहार में हुआ था। आगे देखते हैं, लखनऊ के ऐतिहासिक मकबरा इमामबाड़ा को किसने बनवाया था? लखनऊ के ऐतिहासिक मकबरा इमामबाड़ा को किसने बनवाया था? तो किसने बनवाया था? आसफुद्दौला। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, आसफुद्दौला। ठीक है, अगला प्रश्न है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट मार्च 1878 किसने पारित किया? Vernacular vernacular press act March 1878 किसने पारित किया? तो दोस्तों लॉर्ड लिटन ने पारित किया। ठीक है, और लॉर्ड रिपन ने दोस्तों इसको समाप्त किया था। ठीक है, आगे देखते हैं। तमिलनाडु का जल्लीकट्टू किस खेल से संबंधित है? तमिलनाडु का जल्लीकट्टू किस खेल से संबंधित है? बैलों से लड़ाई। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। आगे देखते हैं, भारत में राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति करने का अधिकार किसके पास है? भारत में राज्यों के राज्यपालों की नियुक्ति करने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। कॉफ़ी की अरेबिका किस्म निम्न में से किस राज्य में नहीं उगाई जाती है? कॉफ़ी की अरेबिका किस्म जो है निम्न में से किस राज्य में नहीं उगाई जाती है? तो किस राज्य में नहीं उगाई जाती है? उड़ीसा। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। बिहार में चंपारण सत्याग्रह के लिए महात्मा गांधी को किसने आमंत्रित किया था? बिहार में चंपारण सत्याग्रह के लिए महात्मा गांधी को किसने आमंत्रित किया था? राजकुमार शुक्ल। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। किस पूर्व प्रधानमंत्री ने चेंजिंग इंडिया पुस्तक लिखी है? किस पूर्व प्रधानमंत्री ने चेंजिंग इंडिया पुस्तक लिखी है? मनमोहन सिंह। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। लायंस की खाड़ी स्थित है, लायंस की खाड़ी स्थित है, कहाँ स्थित है? फ्रांस में। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, Port au Prince, Port au Prince संबंधित है, किससे संबंधित है? तो पोर्ट ओ प्रिंस हैती से संबंधित है। दोस्तों हैती की राजधानी पोर्ट ऑफ प्रिंस है। ठीक है, आगे देखते हैं। सुश्री सुमिता सेन, सुश्री सुष्मिता सेन किस वर्ष किस वर्ष मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी? तो किस वर्ष बनी? उन्नीस सौ, किस वर्ष बनी? उन्नीस सौ चौरानवे। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे छोटी पर्वत श्रृंखला है? निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे छोटी पर्वत श्रृंखला है? शटर बर्ड्स। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, भारत में गवर्नर सॉरी भारत में प्रथम उर्वरक कारखाना स्थापित हुआ था, कब हुआ था? भारत में प्रथम उर्वरक कारखाना स्थापित कब हुआ था? तो दोस्तों उन्नीस सौ उन्नीस सौ छः ईस्वी में हुआ था। ठीक है, आगे देखते हैं।
निम्नलिखित में से किस भारत की, निम्नलिखित में से किसे भारत की सबसे छोटी नदी, सबसे छोटी नदी माना जाता है? तो भारत की सबसे छोटी नदी माना जाता है, किसे माना जाता है? अरबरी को। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, अरबरी। ठीक है, अगला प्रश्न, रावत भाटा ऊर्जा प्लांट संबंधित है। रावत भाटा ऊर्जा प्लांट संबंधित है, किससे संबंधित है? अणु ऊर्जा से संबंधित है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। और दोस्तों रावत भाटा ऊर्जा प्लांट कौन सा राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से महानदी की सहायक नदी नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा नदी जो है महानदी के सहायक नदी नहीं है? तो कौन सा नदी नहीं है? मंजीरा। मंजीरा जो है सहायक नदी महानदी का नहीं है। दोस्तों मंजीरा गोदावरी नदी की सहायक नदी है। ठीक है, अगला प्रश्न है, शक्ति स्थल संबंधित है। शक्ति स्थल संबंधित है, किससे संबंधित है? तो दोस्तों शक्ति स्थल इंदिरा गांधी से संबंधित है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। जवाहरलाल नेहरू से संबंधित स्थल कौन सा है? तो शांतिवन। ठीक है, महात्मा गांधी राजघाट, लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री विजय घाट। ठीक है, आगे देखते हैं। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था का वार्षिक प्रकाशन है? वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था का वार्षिक प्रकाशन है? तो किस संस्था का है? अंकटाड। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से किस देश का संविधान दुनिया का सबसे छोटा संविधान है? निम्नलिखित में से किस देश का संविधान दुनिया का सबसे छोटा संविधान है? संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका यानी सी आंसर हो जाएगा। और सबसे बड़ा संविधान किस किस देश का है? तो भारत का है। ठीक है, आगे देखते हैं। नीली क्रांति का अर्थ है, नीली क्रांति का अर्थ है मत्स्य पालन। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। लोकसभा के कार्यकाल, लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने के पहले भंग किया जा सकता है। किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। प्रसिद्ध रत्नागिरी मठ किस भारतीय राज्य में स्थित है? प्रसिद्ध रत्नागिरी मठ जो है किस भारतीय राज्य में स्थित है? ओडिशा राज्य में। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया? शिक्षा का अधिकार अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया? तो किस वर्ष अधिनियमित किया गया? 2009 में। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं।
अरविंद अडिगा को किस पुस्तक के लिए प्रतिष्ठित मैन बुकर पुरस्कार मिला? अरविंद अडिगा को किस पुस्तक के लिए मैन बुकर पुरस्कार मिला? The white tiger, the white tiger के लिए मिला। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। हरित क्रांति की सफलता निम्नलिखित की उपलब्धता पर निर्भर है। हरित क्रांति की सफलता निम्नलिखित की उपलब्धता पर निर्भर है। तो किस पर निर्भर है? तो दोस्तों इनमें से सभी हो जाएगा। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। बीजों की उच्च पैदावार किस्म पर निर्भर है, पर्याप्त सिंचाई सुविधाएं पर निर्भर है, रासायनिक उर्वरक एवं कीटनाशक पर निर्भर है। तो इनमें से सभी पर निर्भर है। ठीक है, आगे देखते हैं। कृषि मूल्य आयोग और भारतीय खाद्य निगम कब स्थापित हुए हुए थे? कृषि मूल्य आयोग और भारतीय खाद्य निगम कब स्थापित हुए थे? उन्नीस सौ पैंसठ में होते। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। नाबार्ड, नाबार्ड जो ग्रामीण विकास के लिए ऋण देता है वह एक है, वह एक क्या है? तो दोस्तों वह एक नाबार्ड जो है वह एक विकास बैंक है। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, और दोस्तों नाबार्ड की स्थापना कब हुआ था? तो बारह जुलाई, बारह जुलाई उन्नीस सौ बेरासी को हुआ था। ठीक है, नाबार्ड की स्थापना की गई थी। आगे देखते हैं। कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण का निर्देश संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण का निर्देश संविधान के किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद इक्यावन में। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों अनुच्छेद पचास, अनुच्छेद पचास है दोस्तों, सॉरी अनुच्छेद पचास में दिया गया। ठीक है, इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। और अनुच्छेद इक्यावन में दोस्तों अनुच्छेद इक्यावन में किसका निर्देश दिया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का अभिवृद्धि दिया गया है। ठीक है, और अनुच्छेद उनचास राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों का संरक्षण। ठीक है, अनुच्छेद अड़तालीस कृषि और पशुपालन का संगठन से संबंधित है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर अड़तालीस का ए हो जाएगा। अनुच्छेद पचास जो है कार्यपालिका और न्यायपालिका का पृथक्करण का निर्देश दिया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? तुलबुल परियोजना किस नदी पर है? झेलम नदी पर। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। और किस राज्य में दोस्तों? तो तुलबुल, तुलबुल परियोजना जम्मू कश्मीर में है। ठीक है, जम्मू कश्मीर में। आगे देखते हैं। झूमुर किस राज्य की पारंपरिक लोक नृत्य है? झूमुर जो है किस राज्य की एक परंपरा पारंपरिक लोक नृत्य है? तो किस राज्य की है पारंपरिक लोक नृत्य? तो दोस्तों झूमुर जो है, झूमुर असम राज्य की है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
वायुमंडल में ओजोन की कमी को किससे जोड़ा जाता है? वायुमंडल में ओजोन की कमी को किससे जोड़ा जाता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं। एंटीबायोटिक होते हैं, एंटीबायोटिक होते हैं एक दवाएं होते हैं, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। प्राकृतिक कीटनाशक एजाडिरकटिन प्राप्त होता है, प्राकृतिक कीटनाशक एजाडिरकटिन प्राप्त होता है नीम के बीज से प्राप्त होता है, जिसका राइट आंसर हो जाएगा बी, नीम से। ठीक है, आगे देखते हैं। भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता है, भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता कौन है? एम एस स्वामीनाथन। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषक नहीं है? निम्नलिखित में से कौन जो है वायु प्रदूषक नहीं है? तो कौन जो है वायु प्रदूषक नहीं है? डीडीटी। डीडीटी दोस्तों एक कीटनाशक है और यह मृदा और जल प्रदूषक का कार्य करता है। ठीक है, आगे देखते हैं। डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने में उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार मिला। डीएनए का मॉडल प्रस्तुत करने में उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार किसको मिला? वाटसन और क्रिक को। तो इसका राइट आंसर ए है। ठीक है, कीटभक्षी पौधा है, कीटभक्षी पौधा है, कीटभक्षी पौधा एक है दोस्तों ड्रोसेरा। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। आगे देखते हैं। निकोटिन पाया जाता है, निकोटिन किसमें पाया जाता है? तंबाकू के पत्ती में पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, जीव की उत्पत्ति जीव से होती है, इस कथन का सत्यापन किसने किया? तो किसने किया? ओपेरिन ने किया। तो इसका राइट आंसर बी डी हो जाएगा, ओपेरिन ने। ठीक है, आगे देखते हैं। निम्न में से कौन सा पदार्थ सबसे कठोर है? निम्न में से कौन सा पदार्थ सबसे कठोर है? तो दोस्तों हीरा। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। दोमट्टी अनुलोम मिट्टी में मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? दोमट्टी दोमट्टी मिट्टी में मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? तो कौन सा कण मिलता है? बालू कण, चिकना कण, पशु कण, पासु कण। तो सभी प्रकार के कण मिलता है। ठीक है, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। आगे देखते हैं।
निम्नलिखित में से किस मात्रक के लिए इकाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का उपयोग किया जाता है? किस मात्रक के लिए इकाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का उपयोग किया जाता है? त्वरण। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस मिट्टी में केशिका सबसे अधिक प्रभावशाली होती है? किस मिट्टी में केशिका जो है अधिक प्रभावशाली होता है? बलुई मिट्टी में। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, खनिज क्या है? खनिज क्या है? तो दोस्तों खनिज जो है अकार्बनिक ठोस है, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। एक ही प्रकार का परमाणु निम्नलिखित में से किसमें मिलता है? एक ही प्रकार का परमाणु निम्नलिखित में से किसमें मिलता है? तो किसमें मिलता है दोस्तों? प्राकृतिक तत्व में। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, खाने का नमक NaCl किससे बनता है? खाने का नमक किससे बनता है? मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से बनता है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं इसको क्या कहते हैं? पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों हेलोफाइट कहते हैं। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, हेलोफाइट कहते हैं। और दोस्तों जीरोफाइट किसको कहते हैं? तो जीरोफाइट कहते हैं दोस्तों मरुस्थल में उगने वाले पौधे को जीरोफाइट कहते हैं, ठीक है। और जल में उगने वाले पौधे को हाइड्रोफाइट कहते हैं। संवहनी पौधे में पानी किससे ऊपर जाता है? संवहनी पौधे में पानी किससे ऊपर जाता है? जाइलम टिश्यू से। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन है, क्वेश्चन है पौधे का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? पौधे का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन करता है? पर्ण यानी लीव्स। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, सहज प्रणाली का परिवर्धन निम्नलिखित में से कौन सा है? सहज प्रणाली का परिवर्धन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा है? तो प्रणाली में अवशोषित, प्रणाली में स्वपोषित क्रिया। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। प्रणाली की स्वपोषित क्रिया जो है सहज प्रणाली का परिवर्धन है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पैरामिस पैरामिशियम पैरामिशियम किसके द्वारा प्रजनन करता है? पैरामिशियम जो है द्विखंडन के द्वारा प्रजनन करता है, ठीक है। आगे देखते हैं तो दोस्तों इधर मैथ है। तो आज का वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए सेट के साथ। अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। जय हिंद।